हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ सबसे मस्त है, स्वस्थ है, पढ़ाई बहुत जबरदस्त कर रहे हैं। दोस्तों आज हम लोग class 9th का आप लोग का जो साइंस का वीकली टेस्ट होने वाला है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल देखने वाले हैं। जो भी चैप्टर इसमें ऐड हुए हैं इस सप्ताह उसको भी देखेंगे, उसका क्वेश्चन आंसर को भी देखेंगे। और ये सारे जो बताने वाले हैं सारे Jac Board का ऑफिशियल क्वेश्चन, तो हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आप लोग बोर्ड एग्जाम दोगे उसमें भी काफ़ी महत्वपूर्ण ये काम आएगा। आपको पता है आप लोग का बोर्ड एग्जाम जनवरी में यानी सबसे पहले होने वाला है जनवरी महीना में ही, तो अब से तैयारी में जुड़ जाइए ताकि एग्जाम का बेहतर प्रिपरेशन कर सके। ठीक है, चैनल को Subscribe कर लीजिए, और भी वीडियोस आएंगे, सभी को Share जरूर कर दीजिए ताकि हमें इस प्रकार की और भी वीडियोस दोस्तों बनाने के लिए मोटिवेशन मिले। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं क्या क्या सवाल है। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल है, यदि किसी वस्तु का विस्थापन शून्य है तो उस वस्तु द्वारा तय की गई दूरी है। मान लीजिए कोई वस्तु का विस्थापन ही शून्य है तो तय की गई दूरी क्या होगा? शून्य हो सकता है, शून्य नहीं होगा, ऋणात्मक होगा, शून्य अथवा शून्य नहीं भी हो सकता है। क्या होगा देखो, देखो अगर विस्थापन शून्य, मान लो वस्तु यहाँ से शुरू किया यहाँ तक चल गया, ठीक है, तो इसका दूरी भी यही होगा, विस्थापन भी होगा। मान लो वस्तु यहाँ से गया, यहाँ गया, फिर वापस आ गया यहीं पे, मतलब स्टार्टिंग इसी बिंदु पे, इसी बिंदु पे था, लास्ट में भी इसी बिंदु पे आ गया घूम फिर के, तो उसका विस्थापन क्या शून्य। लेकिन दूरी तो होगा, मान लो पाँच किलोमीटर गया, पाँच किलोमीटर आया, दस किलोमीटर दूरी हो गया, दूरी चला, लेकिन विस्थापन क्या होगा? विस्थापन शून्य। विस्थापन होता है दोस्तों कि वो पहले जिस बिंदु पर था और लास्ट में जिस बिंदु पर है उस बिंदु का जो सो सबसे न्यूनतम दूरी होता होता है विस्थापन। तो बिल्कुल विस्थापन आपको पता है कि हाँ उस बिंदु से शुरू किया, दुनिया भर में कहीं घुमा, यहाँ पर आ गया, तो विस्थापन शून्य, दूरी तो होगा। ऐसा भी हो सकता है ना कि वस्तु यहाँ से शुरू किया, यहाँ गया, यहाँ पर रुक गया, तो ये उसका विस्थापन हो गया। तो विस्थापन ऐसा हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, जीरो नहीं भी हो सकता है। ठीक है, तो वस्तु का विस्थापन शून्य है तो उस वस्तु द्वारा तय की दूरी शून्य होगा क्या? शून्य हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। समझ गए? ऑडोमीटर मापता है, ऑडोमीटर दोस्तों याद रखें गाड़ी द्वारा चली गई दूरी को मापता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी दो बिल्कुल सही हो जाएगा। Odometer measures distance. अठारह किलोमीटर प्रति घंटा को वेग में चेंज करना, मतलब इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करना, तो याद रखना जब भी आप किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर में चेंज करोगे तो पाँच बटा अठारह से सिंपल सा गुना कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। अठारह एकम अठारह, पाँच एकम पाँच आपका आंसर हो जाएगा, तो पाँच मीटर पर सेकंड आंसर होगा। ठीक है, that is option number चार आपका सही हो गया यार। चलो आगे बढ़ते हैं। किसी विशेष दिशा में कण की चाल को उसका क्या बोलते हैं? देखिए किसी विशेष दिशा में अगर कण की चाल है तो उसको बोलते हैं वेग। ठीक है, याद रखना अगर दिशा का बात हो गया, दिशा मतलब डायरेक्शन, ठीक है, इन पर्टिकुलर डायरेक्शन अगर किसी वस्तु का चाल है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसका वेग बोलते हैं, यानी कि वेलोसिटी। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, न्यूनतम किसका, सॉरी न्यूनतम बोल रहे हैं, न्यूटन किसका मात्रक है? तो जग जाहिर है, हर एक बच्चे बच्चे को बोलेगा, बच्चा बच्चा बोलेगा, न्यूटन बल का मात्रक होता है।
ठीक है, न्यूटन की गति का कौन सा नियम बल की परिभाषा देता है? बल की परिभाषा कौन सा नियम देता है? जल्दी से बोलो फटाफट से। एक क्वेश्चन आप लोगों का होमवर्क है, ये कमेंट सेक्शन में जल्दी से छाप देना कि न्यूटन की गति का कौन सा नियम बल की परिभाषा देता है। मैंने इससे पहले वाले वीडियो में ये सारी चीज बताया था। दूध क्या है? द्रव है, ठोस है, गैस है कि बीसी है? तो दूध क्या है? लिक्विड है ना, ठो सॉरी द्रव है, ठीक है, लिक्विड है यानी द्रव है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। गैसों के कणों के बीच आकर्षण बल होता है, अधिक होता है, कम होता है, अत्यधिक होता है, इनमें से कोई नहीं होता। देखो गैस क्या, जैसे ऑक्सीजन हो गया, हम लोग वायु क्या है, गैस, बहुत सारे गैसों का मिश्रण है यहाँ पर, तो यहाँ आराम से हाथ चला सकते हो, तो आकर्षण बल क्या है, बहुत ही कम है। दरवाजा आपके सामने है, मारो हाथ तड़ाक से लगेगा आपके हाथ में, क्योंकि उसके कणों के बीच बहुत आकर्षण बल है, आपको हाथ पारने का जगह ही नहीं देगा। वहीं जल पर मारो थोड़ा सा रुकावट होगा लेकिन हाथ चल जाएगा, पार हो जाएगा। लेकिन हवा में कोई दिक्कत नहीं है, तो कणों के बीच आकर्षण बल बहुत ही कम है गैस में, समझ रहे हो, इसलिए ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। बर्फ का एक टुकड़ा जल की सतह पर तैरते रहता है, क्यों? क्योंकि बर्फ क्या होता है, जल से हल्का होता है, या बर्फ का घनत्व जल से अधिक होता है, बर्फ और जल का घनत्व समान होता है, यह जल से भारी होता है। तो याद रखिए बर्फ जो होता है जल से हल्का होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन जो है बिल्कुल इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, बर्फ हो जल से हल्का होता है, भैया जो हल्का होगा वो तो तैरेगा ही, समझ रहे हो ना। गर्म करने पर गैस का आयतन, गर्म गर्म करोगे तो गैस का आयतन और बढ़ेगा, ठीक है, और एक्सपेंड होगा, वो इंक्रीजेस होगा, याद रखिएगा। गर्म करने पर जैसे ही टेम्परेचर घटता है तो उसका वो कॉन्टैक्ट होता है, मतलब सिकुड़ता है, लेकिन वही अगर गर्म कीजिएगा ना तो धीरे धीरे उसका आयतन बढ़ता रहता है। निम्नलिखित में कौन कपड़ा गर्मियों के समय में अधिक आरामदायी है? तो आपको प्रैक्टिकली देख सकते हो, गर्मी में अगर पॉलिस्टर कपड़ा पहनोगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, सूती कपड़ा में बड़ा आराम मिलता है यार। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तीन, कॉटन। ठीक है, सूती को इंग्लिश में कॉटन बोलता है। नेक्स्ट तो जड़त्व पर एक सवाल है कि चार वस्तुएं दिया गया पी क्यू आर एस के द्रव्यमान पाँच, दस, पंद्रह और बीस के जी है, किसका जड़त्व सबसे अधिक? ये सवाल मैंने पहले भी आप लोग करवाया था, जिसका द्रव्यमान सबसे ज्यादा उसका जड़त्व सबसे अधिक। आप ट्रेन को धक्का मार के हिला सकते हो जी, अरे हालत खराब हो जाएगा, हालत खराब होगा फिर भी नहीं धक्का पाओगे। साइकिल को धक्का मार के हिला दोगे, यानी कि ट्रेन का जड़त्व अधिक है, क्यों? उसका द्रव्यमान अधिक है इसलिए ना, साइकिल का द्रव्यमान ज्यादा है ही नहीं, तो इसलिए किसका जड़त्व अधिक होगा, जिसका द्रव्यमान ज्यादा, तो बीस केजी वाला कौन है, एस, तो एस का यहाँ पर जड़त्व सबसे अधिक होगा। निम्न में कौन सही है? तो होता है दोस्तों V square equal to U square plus two A S बोलो, V square equal to U square plus two S नहीं है, ये फॉर्मूला होता है कि V square equal to U square plus two A S, लेकिन प्लस में नहीं, you square को इधर ले आओ तो माइनस हो जाएगा, तो V square minus U square equal to two S, option number A हो गया सही। समझ गए? चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आत्महत्या का थैला कहलाता है। आत्महत्या का थैला किसे बोलते हैं? तो बोलते हैं लाइसोसोम को, ऑप्शन नंबर तीन। कोशिका की खोज किसने की? तो कोशिका की खोज किया था किसने? जी हाँ बिल्कुल सही पकड़े हैं, रॉबर्ट हुक ने, ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा मेरे भाई। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर देना और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करना, आपका एक शेयर उसको हेल्प कर सकता है और मुझे और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट करता है। ठीक है, निम्न में से कौन सी राशि राशि सदिश नहीं है, कौन सी सदिश राशि नहीं है? तो सदिश मतलब जिसका दिशा होता है वो सदिश, जिसका दिशा नहीं होता वो अदिश। ठीक है, जिसका दिशा होता है वो क्या हो जाएगा, सदिश राशि, मतलब इसका डायरेक्शन होता है। जैसे बल किसी एक डायरेक्शन में लगा होगा ना, बल किसी एक डायरेक्शन में बल को लगा होगा तो सदिश हो जाएगा। जैसे कार्य, कार्य का कोई डायरेक्शन होता है? नहीं होता है। ठीक है, तो क्या अदिश हो जाएगा। तो यहाँ पर कौन सा विस्थापन हो गया सदिश, त्वरण भी सदिश, भार भी सदिश, चाल आपका अदिश राशि हो जाएगा। समझ रहे हो, चाल क्या हो जाएगा, अदिश राशि हो जाएगा। हाँ, लेकिन वेग का बात करें अगर तो आपको पता है चाल जिसमें दिशा होती है उसे हम लोग वेग कहते हैं, तो वेग में हो जाएगा सदिश क्योंकि उसकी दिशा होती है, चाल दिशाहीन होती है। अचर अचर चाल से गतिशील वस्तु का दूरी समय ग्राफ कैसा होता है? तो जो चर्च अचर चाल से, अचर मतलब क्या, कुछ भी चाल होगा एक्स वाई जेड किसी भी प्रकार से घूमेगा, तो अचर चाल से जो घूमेगा ना, ठीक है, मतलब sorry the distance time graph of a body moving with a constant speed, तो अचर चाल से चलेगा तो उसका एक सरल रेखा होता है। ठीक, याद रखिएगा, अचर में यहाँ कांस्टेंट स्पीड से जाएगा, स्पीड ना घटेगा ना बढ़ेगा, तो क्या होगा, सरल रेखा होगा। अचर मतलब बिल्कुल कांस्टेंट स्पीड, पाँच मीटर पर सेकंड है तो पाँच मीटर पर सेकंड ही जाएगा, ना घटेगा ना बढ़ेगा, तो क्या होगा, बिल्कुल एक सरल रेखा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक। ऑडोमीटर क्या होता है पहले ही बता चुके हैं, दूरी मापता है, न्यूटन किसका मात्रक, ये चलिए तो हो गया। ये देखो निम्नलिखित में कौन सही है, कार्य का फॉर्मूला पूछा आप लोग को, किसका, कार्य का, तो याद रखिए कार्य बराबर होता है बल गुने विस्थापन। क्या होता है, बल गुने विस्थापन। देखो ऑप्शन नंबर कौन वाला है, बल गुने विस्थापन, यानी ऑप्शन नंबर बल गुने विस्थापन ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। नेक्स्ट, त्वरण का ऐसा मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, अच्छे से देख लो, एग्जाम पूछ सकता है। वेग में परिवर्तन की दर, वेग में परिवर्तन की दर यानी कि V by T, D V by D T आगे पढ़ोगे और अच्छे से इसको 11th में आप लोग, तो वेग में परिवर्तन की दर को हम लोग बोलते हैं क्या, त्वरण, यानी कि एक्सेलरेशन। ऑप्शन नंबर सी त्वरण सही हो जाएगा। एक कार दो घंटे में टू एच, एच मतलब आवर होता है, ठीक है, हंड्रेड सेंटीमीटर की दूरी तय करती है, इसकी औसत चाल क्या है? देखो हंड्रेड सेंटीमीटर नहीं हंड्रेड किलोमीटर होता है आई थिंक, यहाँ पर थोड़ा सा गलत लिख दिया है। तो बस दूरी, औसत चाल निकालना है तो, तो कुल दूरी बटे कुल समय, कुल दूरी कितना जा रहा है एक सौ, समय कितना है दो, कटिंग कुटिंग कर दो, पचास से कट जाएगा तो पचास किलोमीटर प्रति घंटा इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो सेंटीमीटर नहीं होना चाहिए, किलोमीटर लिखा होना चाहिए था, थोड़ा मिसप्रिंट किया है। इंग्लिश वाला देखो ना, यहाँ पर किलोमीटर लिखा है ना। चलो, दो की दरमियान वाली वस्तु को पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर की दर से त्वरित करने में कितना बल का आवश्यकता होगा? तो दो के जी दरमियान देखो, सबसे पहले देखो एम कितना दे दिया है, दो के जी, देखो दो के दिया ना, त्वरण ए बराबर कितना दिया है, पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आपको एफ निकालना है, एफ बराबर क्या हो जाएगा, एम ए हो जाएगा। एम ए यानी कि दो गुना पाँच, दो पच्चे दस हो जाएगा, दस मीटर, सॉरी दस मीटर बोल, दस न्यूटन, क्योंकि बल है ना, दस न्यूटन को मार दो, कर दो फुटान। चलो भूटान हो गया, दस का आंसर, मतलब सॉरी क्या दस न्यूटन हो गया, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, नेक्स्ट यही था आप लोग का बहुत महत्वपूर्ण सवाल। इतने सारे क्वेश्चंस देख लो, एग्जाम में इससे क्वेश्चन जरूर मिलेगा, जो समझा है उसको समझ लो ताकि कोई भी क्वेश्चन दे उसको बना सको, ठीक है। रटने पर फोकस मत करो, समझने पर फोकस करो, क्योंकि समझ जाओगे ना तो एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आएगा वो आप बना दोगे समझ के, ठीक है। चलिए सभी को शेयर कर दे दोस्तों, love you all, thank you all of you. इतना ही, फिर नेक्स्ट में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।